Hey everyone, and once again, welcome to WS Cube Tech. Myself, Umar Taskir. दोस्तों, Amazon Affiliate के इस पर्टिकलर सिरीज में, या अफिलेट मागड़ेंग इस सिरीज में, जहां पर हम लोग बात करेंगे, किस तरीके हम लोग Amazon के प्रोड़क्स का अफिलेट कर सकते हैं, इस पर्टिकलर वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं, कुछ WordPress कीम के बारे में, बिसिकली जब कभी हम Amazon के प्रोड़क्स का अफिलेट करना चाहेंगे, तो हमें एक वेबसाइट तो चाहिए होगी, जहां पर हम उन प्रोड़क्स को डिस्पले कराएंगे, चाहिए वो इन दा फॉर्म आप रिवीव वेबसाइट हो, या फिर वो हो सकता है, एक e-commerce फिर वेबसाइट आप बना सकते हैं, जिसके उपर आप जो आपके Amazon के प्रोड़क्स जिनको आपने सेलेक्ट करने के लिए, उनको आप लिश्ट करा सकते हैं, उनको आप शो करा सकते हैं, तो दो चीजों का रोल बहुत जादा बढ़ जाता है, जब कभी भी आप इस तरीक सेलेक्ट कर ली तो हो सकता है कि आपके जो conversion rates है वो decrease हो जाए, कहने का मतलब यह है कि theme इतनी जादा important एक चीज है कि अगर आपने theme वाले section को seriously नहीं लिया तो CTR, conversion, user experience से सारी चीज़े आपके hamper हो सकते, तो एक तो यह चीज होती है, दूसी चीज जो है, बड़ी सारी affiliate से related plugins है, बहुत सारे हमारे काम को आसान कर देने वाली plugins है, जो basically हमें जब हम affiliate marketing से related website बनाते हैं, उनकी ज़रूरत पढ़ती है, क्योंकि हो सकता हमें conversion की table बनानी हो, हो सकता हम review से related कुछ बनाना हो, तो वो सारे points जो की एक affiliate marketing के website में होने चीज़े, वो सारी चीज़ों को वो plugins कवर करती है, वो themes कवर करती है, तो कहने का मतलब यह है, कि theme और plugins दोनों बहुत ही important चीज़े हैं, अगर हम affiliate marketing की बात करें, वो किसी भी affiliate marketing की बात करें, यहाँ पर थोड़ा ह आप affiliate marketing करने जाएंगे, ऐसा नहीं हो सकता कि आप theme को importance ना दे, अलग-अलग category के लिए, अलग-अलग niche के लिए, अलग-अलग requirement के लिए, अलग-अलग format of content के लिए, अलग-अलग type के affiliate marketing के लिए आपको themes को बहुत ही seriously लेना पड़ेगा, तो यहाँ पर मैं कुछ बहुत ही famous themes की बात करने वाला हूँ, जिनके बारे में फिर आपको further सोच नहीं कुछ नहीं है, सबसे पहले, जो आप देख सकते हो, यहाँ पर आश्ट्रा theme है, उसके बाद generate press, इनको मैं अभी आपको दिखा भी दूँग, आप खुद जाकर इनको गूगल पर जाकर देख सकते हैं, औ जैसे आश्ट्रा theme की बात करें, generate press की बात करें, तो यह कुछ ऐसी themes हैं, जो कि basically इनके बारे में आपको कुछ सोच नहीं नहीं है, बड़ी आसानी से आप इनको select कर सकते हैं, कोई भी, मतलब यह like one stop solution है, ठीक है, और बहुत ही favorite themes में से एक है यह, और इनके बारे में बहुत booster का एक plugin भी आता है, जो कि बहुत ज़्यादा powerful है, तो यहाँ आप आप देख रहा हूँ, मैंने से लिखा हुआ है कि क्या चीज़े हमें ध्यान में रखनी है, अगर हम theme select कर रहे हैं, affiliate marketing के लिए, तो theme should be very simple, complicated नहोगी, user का experience ही खराब हो रहा है, user friendly होनी चाहिए, वो proper navigate कर सक यह, ऐसा नहोगी, user खुदी confused हो रहा है, तो इस चीज़ को कैसे आप चेक करोगे, मतलब कैसे आप इस चीज़ को find करोगी, कि यह website है, user friendly की नहीं, बहुत है, खुद इस website का जब preview आप देखोगे, या उस theme के उपर जो बनी वी website, उनको अगर आप देखो तो आपको clarity हो जा आपके CTR को, यह चीज़े indirectly effect करेंगे आपके conversion को, यह, आप परिशान रहोगे और आपको पता भी नहीं चलेगा कि क्या reason है, किस वज़े से मेरे affiliate के products हैं, उनके conversion नहीं आरे हैं, but the point is, कि आपकी website जो है, user friendly नहीं होती, simple नहीं होती, fast नहीं होती, या अगर आप SEO के through करना च जाता है, कि आप जो भी theme select कर रहे हैं, वो properly SEO optimized theme होनी चाहिए, अगर वो properly SEO optimized theme है, तब आपके लिए काम भड़ा ही आसान हो जाता है, कि आप properly, जो SEO से related elements होते हैं, वो उस theme में क्योंकि होते हैं, SEO optimized theme है, तो फिर आपके लिए यह आसान हो जाएगा, यह उनने elements को use करके, आप जो है, अपने blog को, या अपने review का content आपने लिखा, उसको बड़ी आसानी से आप rank करा सके, CTR optimized होनी चाहिए, even conversion optimized भी होनी चाहिए, फाइन, तो यह सारी चीज़े अगर होंगी, ठीक है, जो मैंने अभी आपको बताएं, यह सारी चीज़े होंगी, तो conversion optimized तो automatically हो जाएगी, उसके बाद यहाँ पर जैसे आप देख सकते हैं, कुछ examples मैंने लिखें, जिसमें ashtra theme generate press है, my theme shop है, और schema light है, तो मैं अगर यहाँ पर आ जाओ, यह affiliate booster theme भी यहाँ पर open है, मैं Google पर आ जाता हूँ और generate press मैं open कर लेता हूँ यहाँ पर, तो आप देख सकते हो, यह generate press की official website है, इस particular theme का भी आप affiliate कर सकते हैं, आप आप देख सकते हैं, अप टो 30% commission on every sale that you will be making, right, so this is basically generate press official website, यहाँ पर आप देख सकते हो, कि जो है, यह free and open source है, बट premium के साथ भी आप जा सकते हो, तो उसकी pricing और भी यहाँ पर mention होगी, fine, so this is the official website of generate press, अगर आपको इसका preview और देखना है, यहाँ आपको यह भी देखना है, कि wordpress के उपर यह theme है, या नहीं है, तो free theme है, तो available आपको मिल जाएगी, यहाँ पर, fine, तो मैं wordpress.org पर आ जाता हूँ, और यहाँ पर मैं theme पर आ जाता हूँ, थोड़ा बहुत insights आपको यहाँ पर भी मिल जाएंगी, मैं enter करता हूँ, यहा आपको यहाँ पर दिख रही, download करने का आपको option दिख रहा है, तो यहाँ से भी download करके आप upload कर सकते हैं, अगर आप इसका preview देखना चाहते हैं, तो वो भी दे सकते हैं, ratings पर ज़रूर ध्यान दे, आप देख सकते हैं, 5 out of 5 ratings बहुत ही अच्छी है, और किस तरीके से लोग इ अब ही ज़रूर कुछ ना कुछ घटे हुए है, यहाँ पर अगर हम लोग देखें, बट overall अगर देखा जाए तो इसके downloads बहुत ही जादा है, यहाँ पर आप देख सकते हो, बहुत ही high number of downloads per day के हिसाब से इस particular theme के हैं, तो यह बहुत ही अच्छी theme है, और बहुत सारे लोग जो है, वो generate press को पसंद करते हैं, इस पे बहुत सारे features है, generate press theme में, तो आप इसको select कर सकते हैं, दूसरी जो theme है, that is Astra theme, तो मैं एक बार Astra theme भी यही से select कर लेता हूँ, एक बार, themes list पे हम लोग आ जाते हैं, Astra को भी हम लोग यहाँ से pick कर लेते हैं, तो अगर आप देखो कि Astra को यह link दिया हूँ है, मैं यहाँ से open कर लेता हूँ, this is the official page, fine, and बहुत सारे features वगर है, इसका भी pro version है, templates आप देख सकते हैं, आपर आपको starter templates जो है, वो पता चल जाएगी, कौन-कौन सी templates जो है, वो available है, तो आपको hint लग जाएगी, किस type की आप websites बना सकते हैं, this is the premium one, और ज अगर मैं features के उपर आ जाओ, तो अगर हम लोग features भी देखें, तो आप देख सकते हो, यहाँ पर, it actually requires 50KB of resources as compared to hundreds, right, and powerful design options are there, site layouts are there, but यह pro version में है, यहाँ पर देखो, default containers there, typography is there, colors and background, किस तरीके के, किस type के आपको options मिलते हैं, सारी चीज़ें आपको यहाँ पर मिल जाएगी बहुत ही famous और fast theme है, tried and tested theme है, बहुत सारे लोग इसको use करते हैं, उसके बाद अगर हम लोग बात करें, तो जो हमारी third theme थी, वो my theme shop की schema light थी, इसको भी हम लोग देख सकते हैं, यहाँ पर, my theme shop schema light, right, यहाँ पर आप आप देख सकते हो, my theme shop की schema light है, तो अगर आप कुछ इस type से demo देखना चाहें, तो आप देख सकते हैं, इस particular website का, यहाँ पर कि यह website किस तरीके से दिखेगी, तो यह कुछ इस type से website दिखेगी, तो अगर आप content, जो है, blog के form में, या reviews के form में, अगर आप push करें, blog के form में, तो आप इस theme को select कर सकते हैं, basic से theme है, light theme है, इस theme को आप select कर स schema optimized, ठीक है, fast loading, schema optimized, micro data enabled theme, तो यह सारे options आपको यहाँ पर मिल रहे है, free version आप जो है, डाउनलोड कर सकते हैं, बाकी header designs आपको दिये हुए है, homepages के अलग-अलग layouts दिये हुए है, आपको according to the requirement आप देख सकते हो, fine, global typography है, four menu options are there, disclaimer का option है, post page, archive, layouts, यह सब कुछ दिया हुआ ह ठीक है, well designed for professional affiliates, so this is something which is there for affiliates only, schema optimized है, fast loading है, customization is there, typography control, colors, ठीक है, gut and bug, compatible, and यहाँ पर आप देख सकते हो, पूरा जो home page का layout जो हो सकते हैं, उनके examples दिये हुए है, कि किस type के layouts आप यूज का सकते हैं, right, and single post का layout है, वो किस तरीके से दिखेगा, वो भी आपको option यहाँ पर तो उसके लिए आप देख सकते हो, advertisement हो गयरा के लिए space यहाँ पर इन्होंने दे रखी, तो बहुत सारी themes की official website के उपर जब आप जाओगे, तो आपको पता चल जाएगा, कि उन्होंने अगर आपर ad sense हो गयरा के लिए options हो गयरा दे रख तो आपको और सदा clarity हो जाएगी, कि type से आपके ads हो गयरा, कहाँ पर आपके ads हो गयरा दिखेंगे, fine, and this is the only theme, ठीक है, यह theme का ही के वला option वाला page है यहाँ पर, but आप इसके सासर theme plus plugin भी ले सकते हो, plugin is very powerful again, right, तो यहाँ पर आप देख सकते हो, this is the plugin, get started with our powerful WordPress plugin, this is only for affiliates, affiliates के लिए plugin है, तो यहाँ पर आप देख स तो इस type के आपको features देगी, ready-made design, user-friendly controls, blocks for your every need, tablets and mobile friendly, no coding required, customizable, ठीक है, तो जो मैंने आपको बता है कि बड़े सारे options के हमें ज़रूरत पढ़ती है, जैसे single product का block, pros and cons का block, क्योंकि अगर आप review कर रहो तो pros and cons के आपको ज़रूरत पढ़ेगी, item list, notification, comparison table का block, तो यह सारी चीज आपको यहाँ पर मिल रही है, इस particular plug-in के अंदर, right, तो मैंने आपको क्या बता है, कि दो चीज़ा important है, themes and plug-ins, उसका selection important है, वरना आप क्या करोगे, आप एक basic theme select कर लोगे, उसके बाद आप confused होगे, कि मैं अब comparison कैसे बना हूँ, मैं आप coupons अगर लगाने हैं, तो मैं कैसे यह सारे option हमें यहाँ पर मिल जाते है, right, star rating का block है, product review का proper, product review का block है, conclusion का है, then there is free version, बट जिसमें बहुत सारी चीज़ा आप देख रहे हो, नहीं होगी, जैसे comparison block है, यह सारी नहीं होगी, so you have to go with their premium version, अगर आपको बहुत जादा-जादा features जो है, वो आपको लेनी है, then you have to go with the premium version, so plugin and theme, अगर एक साथ लेनी है, you can see, single site का जो license, that is $36, 25 sites का जो license, that is $51, and 50 sites का जो license, that is $75 a year, right, and here you will get this theme also, as well as the plugin also, right, so you can buy the bundle if you want, fine, so यहाँ पर आप देख सकते हो, कि इस type से, जो अलग-अलग हमरे पस theme सब label है, उनको हमें देख रहा है, कि कौन से theme को हम किस तरीके से कौन से plugin को हम किस तरीके से use कर सकते हैं, दोस्तों इस पॉड़ेवलो वीडियो में इतना ही, till the next video में, till then, good bye.